शहर के दक्षिण नागपुर के अंतर्गत आने वाले दत्तात्रेय नगर गार्डन की लचर हालत हुई है, जिससे नागरिक काफी परेशान हैं। पेश है हमारे संवाददाता संजय मेरे इनकी ये ग्राउंड रिपोर्ट दत्तात्रेय नगर गार्डन से। आइए देखते हैं।
nagpur शहर के अधिकांश गार्डन के मेंटेनेंस का काम एनआईटी और nagpur महानगर पालिका का होता है। आज शहर के अधिकांश गार्डन की काफ़ी बदहाली हुई है। आखिरकार इसके लिए जिम्मेदार कौन, ये सवाल अब भी बना हुआ है। बारिश आने से गार्डन के जगह-जगहों पर घास बढ़ चुके हैं, तो वहीं गार्डन में लगे लाइट्स पूरी तरह से टूट-फूट चुके हैं, जिससे रात में गार्डन में अंधेरा सा छाया रहता है। बच्चों को खेलने के खिलौने जमींदोज हुए हैं। आप देख सकते हैं कि किस तरह से छोटे बच्चों के खिलौने जमींदोज हुए हैं, टूटे फूटे नजर आ रहे हैं। जी हाँ, हम बात करने जा रहे हैं दक्षिण नागपुर के अंतर्गत आने वाले दत्तात्रेय नगर गार्डन की, जो बदहाली के चलते अपनी बदहाली पे आंसू बहा रहा है। एनआईटी और nagpur महानगर पालिका के अड़ियल रवैये के चलते और उदासीनता के चलते गार्डन में मॉर्निंग वॉक कर रहे नागरिकों को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। इस गार्डन में रोजाना सांप बिच्छू निकलना अब आम बात हो चुकी है। जिस प्रकार से दत्तात्रेय नगर गार्डन की ये जो लचर हालत हुई है, इसके लिए अधिकारी कोई भी ध्यान नहीं दे रहा है और ना ही इस प्रभाग के पार्षद या विधायक इनका भी ध्यान नहीं है। कई मर्तबा शहर के नागरिकों ने जो गार्डन में रोजाना आते हैं, उन्होंने कई बार इसकी शिकायत अधिकारियों से की, पार्षद से की, बावजूद इसके इसका काम अभी भी नहीं हुआ है। दत्तात्रेय नगर गार्डन अपने बदहाली पे आंसू बहा रहा है। स्वच्छ nagpur सुंदर nagpur की बातें करने वाले मनपा प्रशासन का ये देखने वाला दूसरा रूप है। nagpur शहर ये हरियाली का शहर से नाम से जाना जाता है, लेकिन nagpur शहर के गार्डन की जो अवस्था जो हुई है वो देखने लायक है। इस और किसी का ध्यान नहीं है। यदि एनआईटी को इस बारे में पूछा जाता है तो वो मनपा की ओर निर्देश करता है और वो यदि मनपा को इस बात से अवगत कराया जाता है तो एनआईटी की तरफ निर्देश करता है। ऐसे में नागरिकों ने जाना कहाँ, ये सवाल अब भी बना हुआ है। क्या मनपा प्रशासन इस ओर ध्यान देगी? क्या इस प्रभाग के विधायक इस ओर ध्यान देंगे? क्या इस प्रभाग के पार्षद इस ओर ध्यान देंगे? ये एक देखने वाली बात होगी। लेकिन एक बात तो तय है कि आए दिन दत्तात्रेय नगर गार्डन में जो लोग सुबह सुबह घूमने के लिए आते हैं और शाम को आते हैं, उन्हें कई दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। क्या मनपा प्रशासन देगी ध्यान? ये अब देखने वाली बात होगी। इस मौके पर गार्डन में आए नागरिकों ने बीसीएन समक्ष खुलकर जानकारी दी है। आइए सुनते हैं उन्हीं की जुबानी।
नमस्कार, इस समय में बीसीएन की टीम दत्तात्रेय नगर गार्डन जो कि दक्षिण नागपुर के अंतर्गत आता है, यहाँ पर आई हुई है। आप देख सकते हैं कि ये जो गार्डन है, यहाँ प्रतिदिन सैकड़ों की तादाद में यहाँ पे इस परिसर के नागरिक आते हैं, व्यायाम प्राणायाम योगा करते हैं। मगर अफसोस कि आए दिन जिस प्रकार से इस गार्डन की जो लचर हालत हुई है, आखिरकार उसके लिए जिम्मेदार कौन, यही जानने के लिए आज बीसीएन की टीम इस गार्डन परिसर में आई हुई है। आप देख सकते हैं कि यहाँ तमाम जो सुबह में यहाँ पे आते हैं वे लोग यहाँ पर मौजूद है। आइए उन उन्हीं के पास चलते हैं और उनसे जानना चाहेंगे कि आखिरकार उन्हें किस बात की तकलीफ़ है। सर, ये बताइए कि जिस प्रकार से ये गार्डन की जो अवस्था जो हुई है, बदहाली जो हुई है, क्या कहना चाहोगे आप, क्या कहना होगा?
गार्डन के गार्डन की अवस्था इस तरह हुई है कि जो गार्डन लॉकडाउन के पहले जिस तरह था उस तरह अभी हालत खस्ता हुई, क्योंकि ये गार्डन एनआईटी के तरफ था। पर, पर एक गोपीनाथ मुंडे आने के कारण वो गार्डन एनआईटी से हस्तांतरण हो के कारपोरेशन के तरफ आए और यहाँ जो कर्मचारी काम कर रहे थे वो कर्मचारी एनआईटी के टेंडर के अनुसार काम कर रहे थे, उसके कारण सुविधा युक्त था।
जी।
और कुछ दिन पहले जो हस्तांतरण कारपोरेशन में जाने के बाद गार्डन की अवस्था इस तरह खराब हुई है कि यहाँ इतना घास आने की घास इतना बढ़ गया था कि जिससे सांप बिच्छू और गांजर गवत जो कि अमेरिकन गवत है, वो गवत के कारण है ना यहाँ रोग राई पसर रही है।
अब अब आप क्या चाहते हो?
अभी हमारा यही कहना है एनएमसी के कि एनएमसी को जो टेंडर दिया गया है रोशन को खोबरागड़े के माध्यम से, तो यहाँ की खेलकूद की जो बच्चों के खिलौने हैं वो टूटी हुई है, वो पहले दुरुस्त और उसके बाद यहाँ का घास सफाई होना चाहिए।
बिल्कुल, यहाँ का घास सफाई होना चाहिए। यहाँ की जो खिलौने पूरी तरह से बदहाली अवस्था में, उसको भी सुचारू ढंग से अच्छे से करना चाहिए, ऐसा इनका मानना था। हम और भी दूसरे लोग यहाँ पे उनसे जानेंगे। सर, आप बताइए क्या कहना चाहते हैं इस गार्डन के बदहाली को लेकर?
पहिले तर BCN चॅनल मिरे साहेब तुमचं खूप खूप स्वागत गार्डनमध्ये. आणि ॲक्च्युली सांगायचं म्हणजे आता हा करोनाचा जो काळ गेला दोन वर्षाचा, तेव्हा जे प्रशासनाने या आपल्या गार्डनकडे लक्ष द्यायला पाहिजे होतं त्या पद्धतीने ते लक्ष देण्यात आलं नाही. त्यावेळेस इथे कोणी गार्डनला नव्हते आणि तेव्हा हे गार्डनचं चांगली साफसफाई आणि ते सगळे जे गवत वाढलं आहे वाढलं आहे हे सगळ्या कटिंग वगैरे करू शकले असते, पण इथे कोणी पण ते लक्ष दिलेलं नाही. आताच भांडावर साहेबांनी सांगितलं की ते एन आय टी आणि एम एन एम सीमध्ये ते ट्रान्सफर झालं आणि त्या पद्धतीने ते, अ, सगळ्या गोष्टी होत आहेत. पण ॲक्च्युली या आपला पूर्व दक्षिण भागात आपला दत्तानगर गार्डनसारखं असं कुठलं सुंदर इतकं सुंदर गार्डन नाही आहे. इथे सातशे पन्नास मीटरचा हा आपला ट्रॅक आहे. हजारो लोकांच्या संख्येने लोक, हजारो लोक, लेडीज जेंट्स, मुलं मुली इथे सकाळपासनं सहा वाजेपासनं व्यायामाला येतात. नऊ वाजेपर्यंत आपला इथे गार्डन असतं. आता सध्या प्रशासनाने सांगितल्याप्रमाणे नऊ वाजता गार्डन बंद होतं आणि समोर बघूया की जसं आपला हा करोनाचा काळ आहे हा जर पुन्हा व्यवस्थित झाला आणि सगळं सगळं सुरळीत झालं तर हा पुन्हा गार्डनचा पूर्वज जो पहिलेचा टायमिंग आहे तो होणार आहे. पण त्यासाठी
सर, सर, सर.
अ, <clears throat> जैसा कि सबने यहाँ पे बताया कि यहाँ पे एडमिनिस्ट्रेशन चेंज हुआ है, यानी पहले एनआईटी का एडमिनिस्ट्रेशन था, अभी एनएमसी का आया है। सो हमारा मानना ऐसा है कि एडमिनिस्ट्रेशन भले ही चेंज हो, गवर्नेंस चेंज नहीं होना चाहिए। जो गार्डन में जो गवर्नेंस था, जैसे पहले यहाँ पे साउंड सिस्टम लगे थे, वो साल डेढ़ साल भी नहीं चले, अभी सब बंद अवस्था में है। लाइट, अ, ये है, फाउंटेन बंद है। और मेन यानी जो जिम और जो बच्चों के खेलने के ये है, और ख़ास करके सबसे बड़ा प्रॉब्लम यानी बढ़ी हुई घास। So I think this is the problem. और अभी शायद इस इंटरव्यूज़ के बाद और आपके कवर के बाद शायद एडमिनिस्ट्रेशन इसमें ध्यान देगा, दखल देगा और इसमें सुधारना करेगा, ऐसी अपेक्षा है। गार्डन दक्षिण नागपुर का सबसे अच्छा गार्डन है। यहाँ पे जैसे आपने बताया सैकड़ों की तादाद में लोग आते हैं, व्यायाम तंदुरुस्ती के लिए आते हैं, हेल्थ के लिए आते हैं, तो वो सफ़र जारी रहे, ये हमारी इच्छा है। Thank you.
बिल्कुल, हेल्थ इज वेल्थ ऐसे कहा जाता है, मगर आए दिन जिस प्रकार से इस परिसर के नागरिकों को जो दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है वो अपने आप में एक है। और भी कुछ यहाँ पे आए हुए लोग हैं, उनसे जानना चाहिए। आप बताइए,
सबने सबने तो बता दिया, गार्डन की दुर्दशा देख ली है और आज भी आप आए हो, देख ही रहे गार्डन की दुर्दशा। तो हम चाहेंगे कि जल्दी से जल्दी उसको कारपोरेशन ने इसे ख्याल करे और जल्दी जल्दी दुरुस्ती करे उसको।
आप क्या कहना चाहोगे?
आजच्या या सर्वप्रथम आपलं अभिनंदन. आपल्या माध्यमातून प्रशासनाचं जा प्रशासनाचं झोपे झालेले डोळे जागे करण्याचं माध्यम आपण करतात, त्याबद्दल आपलं अभिनंदन. आमच्या या गार्डनचे अध्यक्ष सुरेशराव भांडारकर यांनी खरोखरच एक चांगली माहिती दिली. याच्या अगोदर नागपूर सुधार प्रन्यासकडे मेंटेनन्स गार्डनचं होतं तेव्हा चांगली सुविधा होत होती, पण नागपूर महानगरपालिकेमध्ये ज्याप्रमाणे हस्तांतरण करण्यात आलं आणि त्या महानगरपालिकेमध्ये जवळपास पंधरा वर्षापासून भारतीय जनता पक्षाचं राज्य करता आहे, पण एकंदरीत अशी ब-, दिस-, असं दिसून येते की यांचं लक्ष नागपूरच्या म्हणा का क- सगळ्या आम- नागरिकांच्या आरोग्याकरता काही लक्ष नाही, अशीच इथे एक परिस्थिती होऊन राहिलं. आणि गवताचं राहिलं, म- गवत साफसफाई, गा- गार्डनमधले अजून अनेक विद्युत उपकरणं आहे, साऊंड सिस्टम आहे, याच्याकडे हे दुर्लक्ष करत आहे. माझी विनंती आहे प्रशासनाला, nagpur, नागपूरमध्ये जे चांगले उद्यान आहे याच्याकडे नागपूरच्या नागरिकांच्या आरोग्या आरोग्यांचं हित लक्षात ठेवून याबद्दल साफसफाई करण्यात यावं अशी मी प्रशासनाला विनंती करतो. आणखी सांगतो.
बिल्कुल, प्रशासन को इन्होंने बार-बार ये बात बताया है, लेकिन उसके बावजूद भी प्रशासन के कानों पे जू तक नहीं रेंग रही है, जिसके चलते इस प्रकार की समस्या यहाँ पे बनी हुई है। सर, यदि आपकी मांगों को दरकिनार कर दिया गया है और ये जो तमाम लोग, दर्जनों सैकड़ों लोग यहाँ पे आते हैं और यहाँ सुचारू ढंग से यदि कामकाज नहीं होता है, तो क्या आप यहाँ पे रोज़ गार्डन वाले, गार्डन में जो आने वाले लोग हैं, क्या कोई आंदोलन करोगे? क्या आपकी न-, अगली रणनीति होगी?
हम लोग अभी यहाँ तो सब हाल तो सभी ने आपको बताया, जो गार्डन में सभी लोग आते हैं, ज्येष्ठ नागरिक वगैरह। हम लोग अभी इनको एक निवेदन देंगे अभी एक आने वाले दो चार आठ दिनों में, और निवेदन के माध्यम से उनको सूचित किया जाएगा कि यहाँ क्या परिस्थिति है, क्या हाल है। यहाँ से ट्रैक पे चलते हुए जो यहाँ के झाड़ है वो आँखों में रू-, जाते हैं और सबसे ज़्यादा ओल्ड एज लोग यहाँ आते हैं सबसे ज़्यादा, तो उनको निवेदन के माध्यम से सूचित किया जाएगा। अगर उन्होंने एक अल्टीमेटम के बाद नहीं किया तो हम लोग यहाँ आंदोलन करेंगे।
मैं इस गार्डन में नित्य में आता हूँ और दत्तात्रेय नगर के एरिया में मैं रहता हूँ। मेरा नाम है गोपाल राव गोविंद राव गुल्हाने, रिटायर्ड डीवाईएसपी। यहाँ की एक बड़ी समस्या यह है कि जो मूत्री घर और संडास तैयार हुए हैं वो कम से कम छः महीने से बंद है, उसका कोई उपयोग हो नहीं रहा। जो आने वाले जो लोग हैं गार्डन में, वो, अ, इधर जो भी बगीचे के बाजू में जो है उसके लघु शंका के लिए वहाँ जाते हैं। ये बहुत ही गलत है, इसलिए वो चालू होना चाहिए और एनएमसी ने उसको, अ, यानी खोल लेना चाहिए। वहाँ पे एक, अ, सर्वेंट रखना चाहिए जो साफ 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 सफाई कर सके।
मी Prabhakar Tikkas, retire D Y S P. मी या, या गार्डनमध्ये पंचवीस वर्षापासून येतो आहे. नोकरी करून देखील इथे येत होतो आणि या भागात सर्वसामान्य लोक राहतात आणि दूरदूरून इथे लोक येतात. हा फार मोठा गार्डन आहे आणि या गार्डनला प्रायोरिटीवर प्रशासनाने अद्ययावत ठेवणं फार गरजेचं आहे. परंतु इथली हालत जर बघितली तर ग्रीन जिम नावालाच आहे. त्या ग्रीन जिममुळे लोकांना दुखणे लागले, त्याचं मेंटेनन्स नाही, अतिशय खूप खराब आहे. पावसाळ्यामध्ये थोडं जरी पाणी आलं तर वॉकिंग ट्रॅकवर ते पाणी सगळं पसरते. बरेचसे लोकं स्लिप झाले. मी सुद्धा दोन तीन दिवसापूर्वी स्लिप झालो. तर ह्या सगळ्या सोयी आणि गवत आतापर्यंत काढलेलं नाही. आता सप्टेंबर महिना संपत येतो, तर हे गवत न काढल्यामुळे बरेचसे म, साप, कीटकं तर हे देखील बरेचसे येतात. तर एक वॉकिंग ट्रॅक आणि ग्रीन जिम हे इथे प्राथम्याने करायलाच पाहिजे. जेणे.
सर, क्या समस्या है?
इथली मेन समस्या गडरची आहे. गडरचं पाणी साधारणतः ट्रॅकवरती येतं आणि पाणी सर्व ह्या ग्राउंडमध्ये सुद्धा फैललं जाते. हे गवत वगैरे खूप वाढलेलं आहे. या गवतामुळे इथे भयंकर घाण आणि अस्वच्छता.
अब आप प्रशासन से क्या चाहते हो?
प्रशासनाने या गार्डनला सुव्यवस्थित मेंटेन केलं पाहिजे आणि ज्या काही उणिवा आहेत इथल्या सर्व भरून काढल्या पाहिजे.
बिल्कुल, तो इस प्रकार की चेतावनी आज गार्डन में आए हुए तमाम लोगों ने दी है और उन्होंने ये बताया कि एक अल्टीमेटम दिया जाएगा और उसके बावजूद भी मनपा प्रशासन नहीं मानता है तो यहाँ पे आंदोलन किए जाएंगे। और सही में ये मैं आपको दर्शकों को बता दूं कि दत्तात्रेय गार्डन की काफ़ी लचर हालत हुई है। यहाँ के पेड़ पौधे इस तरह से झुक चुके हैं कि कहीं आने जाने वालों के आंखों में चुभते रहते हैं। यहाँ पे जो हरियाली है, जो यहाँ का जो ग्रास है बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है और यहाँ के जो खिलौने बच्चों के लिए वो ऐसे खिलौने हैं कि कोई बच्चा बैठे तो उस, उसको किसी न किसी ऑर्थोपेडिक डॉक्टर के पास जाना ही होगा। कहने का तात्पर्य है कि वो बच्चे गिर जाते हैं। मनपा प्रशासन एक और सुंदर शहर nagpur शहर की बातें करता है, डींगे हाँकता है, अपने गिरेबान में यदि झांक के देखे तो मनपा प्रशासन को ये पता चले कि मनपा प्रशासन के अंतर्गत और एनआईटी प्रशासन के अंतर्गत आने वाले जितने भी गार्डन हैं उनकी कितनी बदहाली हुई है। अपने बदहाली पे आंसू बहा रहे हैं शहर के ऐसे ऐसे कई गार्डन। इस ओर क्या प्रशासन ध्यान देगा, इस ओर क्या सरकार ध्यान देगा, इस ओर अब पूरे राज्य के साथ शहरों के नागरिकों की निगाहें लगी हुई है। दत्तात्रेय नगर से संजय मीरा, INBCN NEWS, nagpur.